हेलो दोस्तों मैं सोनिका आज आपको बताऊंगी कि लड़किया अपने कैसे सभाव से लड़कों को अपनी तरफ अट्रैक करते हैं तो आज की वीडियो काफी इंट्रेस्टिंग होने वाली है क्योंकि दोस्तों देखो लड़कियों के बारे में यह बात तो आपको पता ही हो करने के लिए तो आज की वीडियो देखने के बाद अब बहुत आसाने से पता कर लोगे कि लगी अगर आपके सामने रखती है ठीक है तो उससे मतलब है कि वह एक तरह से आपको अपनी तब ट्रैक करना चाहते है तो आज की वीडियो काफी इंट्रेस्टिंग है तो आई व करने के लिए अपना कैसा सभाव अपनाती है तो सबसे पहले जो पॉइंट इस टाइब की लड़किया बहुत असानी से लड़कों का ध्यान अपनी तरफ खीच लेती है या उन्हीं अपनी तरफ ट्रैक कर लेती है तिक में अपने सभाव की वज़े से अपने क्योटनस की तो यह चीज भी लड़कों के होती है कि अगर वो लड़के का ध्यान खीश में चाते हैं तो अपना सुभाव इस तरह से रख लेते हैं कुछ लड़कियों में बाइडिफॉल्ट होता है ठीक है कुछ लड़कियां पहले से रिप्टिट होती हैं बहुत ही चंचल होती है जो दिखा होगा कि लड़कियों को वो लड़की बहुत ही अठ्रैक्टिव लगते हैं तो वह अपने इस नेचर को अपना लेती है कि एक तरह से खास दौर पे लड़के को दिखाने के लिए या उसका ध्यान खीछने के लिए वो उनके सामने अशा बिहेव करती हैं जिसेकि के लड़के , बहुत ही जादeding नवघी प्याद करने वाली है टिक कि से वीचे हैं कि भूरा प्राटर ृप मैस्यर रहर करती है is कमश्याagers 17106 پूंट Vitry ऊsen शुप है इसका दिया प्रजमिपों मिलाजा और भी यहां तरफ चीछ लेती हैं जैसे कि अपने दोस्तों के साथ है तो कुछ ऐसे एक्टिविटी करेंगे जिसे लड़के का ध्यान उनकी तरफ जाए गई जाएगा ठीक है तो यह चीज़ भी कर लेते हैं इसके लगए नेक्शु पॉइंट वह अपने इमोशनल सौभाव से यानि कि अगर कोई लड़की बहुत सद अपने इमोशनल है तो आपका ध्यान उसकी तरफ जाएगा तो इस तरीके से भी लड़कियां अपने इमोशनल सौभाव से किसी भी लड़की को आसानी से अपनी तरफ ट्रैक कर लेती है या उनकी अटेंशन पा लेती है इसके लवन नेक्शु पॉइंट है कि ऐसे सौभा अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ मिलेंगे